भगवान विष्णु की हम बात कर रहे हैं तो अभी हम ऐसी कुछ कथाएँ जानना चाहेंगे जो कि हमारे पुराणों में लिखी हैं और हम में से बहुत सारे लोग ऐसी कथाओं को नहीं जानते, उनके पीछे की मीनिंग को नहीं जानते।
जी। हम्म। जी। जी।
आपने बड़े अच्छे से बताया कि विष्णु का अर्थ क्या है, नारायण का अर्थ क्या है, और विष्णु नारायण की उत्पत्ति तो हम कह सकते हैं सनातन है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
वैष्णव, जब हम पुराण पढ़ेंगे तो वैष्णव पुराणों में कहा जाएगा उन्होंने सृष्टि शुरू करी, शैव पुराणों में, शिव पुराणों में कहा जाएगा कि शिव जी ने करी।
बिल्कुल। शिव जी, हाँ बिल्कुल।
वो मुझे लगता है कि मल्टीवर्स में कोई पहले आया होगा, किसी और दुनिया में कोई आया होगा, जैसे स्पाइडरमैन का हम देखते हैं, ठीक है, तो इट इज़ पॉसिबल.
एब्सोल्युटली, हाँ। हाँ। बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल, हाँ। राइट।
देवी आई होंगी किसी मल्टीवर्स में जो पहले आई होंगी, उन्होंने क्रिएशन किया होगा।
हाँ। हम्म।
हम विष्णु जी की क्योंकि बात कर रहे हैं तो विष्णु जी की उत्पत्ति का कोई कारण या कोई ऐसी कथा हमें मिलती है पुराणों में?
उत्पत्ति तो वही हुई कि मतलब पराब्रह्म ने रूप लिया जिससे कि संसार में सृष्टि का आरंभ हो, और विष्णु को कहते हैं प्रिजर्वर, जो रचना, जो क्रिएटर तो ब्रह्मा जी हैं, उन्होंने रचना किया, विष्णु का काम है उसको संभाल के रखना, तो वो प्रिजर्वर बने, तो उनकी उत्पत्ति का कारण वही।
हम्म। हम्म।
और शिव जी आए एज अ डिस्ट्रॉयर, जो एक नया ऑर्डर बनेगा जब पुराना डिस्ट्रॉय होगा, तो वो शिव जी की कहानी है।
हम्म।
तो ऐसी तो कहानियां बहुत सारी हैं, लेकिन उत्पत्ति उनकी हुई जब वो अवतार के रूप में उन्होंने सबसे पहले शुरुआत आई, तो वो कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है।
उससे पहले विष्णु के, विष्णु जी दिखते कैसे हैं, इसके बारे में कोई है कि उनके चक्र है उनके पास?
कि विष्णु को तो बोलते हैं गदा, मतलब शंख चक्र गदा पद्म, ये चार चीजें उनके हाथों में हैं। चक्र होता है जो उनका सबसे बड़ा हथियार है, गदा होता है कौमुदकी गदा बोल उसको बोला जाता है, फिर पद्म होता है, लोटस बहुत उनका फेवरेट है, और उनको उनको पद्मनाभन भी कहते हैं कि उनका जो उनकी जो नाभि है वो पद्म जैसी है।
हम्म।
तो ये चारी ये सारी चीज़ें उनकी हैं। और शंख जो उनका बहुत फेवरेट है। चक्र कैसे मिला इसकी कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो बोला जाता है कि जब विष्णु जी बहुत असुरों के साथ लड़ाई कर रहे थे और बहुत थक गए थे क्योंकि असुर मर ही नहीं रहे थे, तो समझ गए कि एक ऐसा हथियार चाहिए जिससे कि उनको मारा जा सके। तो उन्होंने आके भगवान शिव की आराधना की, बहुत सालों तक आराधना की, शिव जी प्रकट नहीं हुए। तो क्या करें, तो उन्होंने फिर एक शिवलिंग बनाया और उसके ऊपर हर दिन वो एक हज़ार लोटस फ्लावर्स रखने लगे, हर दिन एक हज़ार कमल के फूल। और ऐसे चलता रहा चलता रहा, बहुत साल हो गए, शिव जी को बहुत अच्छा लगा। तो वो प्रकट होने वाले थे, उन्होंने कहा एक आखिरी टेस्ट करता हूं मैं विष्णु जी का। तो उन्होंने क्या किया, जब विष्णु जी फूल सजा रहे थे, एक फूल उन्होंने छुपा दिया। तो जब विष्णु ने गिना तो वहां पे सिर्फ नौ सौ निन्यानवे फूल थे। तो सोचे कि अरे हजारवा फूल कहाँ गया, और अगर नहीं मिलेगा तो पूजा अधूरी रह जाएगी, इतने सालों की तपस्या भंग हो जाएगी, तो क्या करूं, सोचने लगे।
फिर उन्हें याद आया कि उनके जो भक्त हैं उन्हें कमल नयन बुलाते हैं, इसका मतलब है कि उनकी जो आंखें हैं वो भी कमल जैसी हैं।
हम्म।
तो उन्होंने अपनी एक आंख निकाल कर लिंग के ऊपर रख दिया, तो वो था हजारवां कमल का फूल। तो शिव जी इतने प्रसन्न हुए कि वो वही प्रकट हुए, उन्होंने वापस से उनको हील किया और कहा कि तुम्हें जो चाहिए मैं दूंगा। तो वहां पे उन्होंने उन्हें चक्र दिया और इसलिए उस चक्र का नाम सुदर्शन है, क्योंकि वो दर्शन आंखों से उसका रिलेशन है, तो उसका नाम भी सुदर्शन पड़ा।
ये तो मैं भी पहली बार सुन रहा हूँ, काफ़ी फैसिनेटिंग है विष्णु जी का वर्णन, क्योंकि हम अलग अलग तस्वीरों में अलग अलग देखते हैं, इसलिए मैंने प्रश्न आपसे पूछा। वेरी नाइस, वेरी इंटरेस्टिंग। आज सुदर्शन चक्र का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया।
हम्म।
आ, इसके बाद जैसे हमें हमारी कथाओं में बहुत सुनने को मिलता है दशा अवतार, पर ये अवतार क्यों लेने ज़रूरी पड़ गए?
हम्म।
ठीक है कि वो तो भगवान है, ठीक है, वो तो ऊपर से बैठ के भी कुछ कर सकते थे, बट वाई इतना दुख लेके, इतना दर्द लेके आना पड़े दर्द, कभी मछली बन के, कभी कछुआ बनकर, कभी एक जंगली सुअर बनकर, तो ऐसा सब क्यों करना पड़ा?
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> नहीं, आपने जो कहा दुख और दर्द, ये रिलेशन, ये कहानी वहीं से जन्म लेती है कि दुख और दर्द के कारण ही उनको अवतार लेना पड़ा।
हम्म।
तो जैसे असुर और देव है, उनमें लड़ाई होती रहती थी हमेशा। असुरों के जो देवता थे वो थे शुक्राचार्य, जो उनके गुरु थे।
हम्म।
शुक्राचार्य के पिता थे ऋषि भृगु और उनकी माता थी काव्या माता।
हम्म।
तो एक बार क्या हुआ कि शुक्राचार्य ने असुरों से बोला कि मैं जा रहा हूँ शिव की आराधना करने, जिससे कि हमें एक ऐसी संजीवनी मिलेगी जिससे आप लोग कभी मरेंगे नहीं, तो इस तरह हम देवताओं को हरा पाएंगे। और जब तक मैं उसमें लीन रहूंगा आप लोग मेरे घर चले जाइए और मेरे माता पिता आपका ख्याल रखेंगे।
ओके।
तो शुक्राचार्य जी करने लगे यहाँ पे समाधि और सारे असुर पहुंच गए काव्या माता और भृगु के पास। तो इंद्र को पता चला कि ये एक अच्छा मौका है कि हम जाके असुरों का सफाया कर सकते हैं। तो इंद्र और विष्णु वहां पहुंच गए और काव्य माता अकेली थी और वो खड़ी हो गई विष्णु के सामने कि मैं तुम्हें इन्हें मारने नहीं दूंगी, चाहे ये असुर हैं लेकिन अभी ये मेरी शरण में आए हुए हैं, तो मैं उनको प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करूंगी। तो विष्णु ने बहुत समझाया, ये नहीं समझी, तो अल्टीमेटली विष्णु ने उनको मार दिया, चक्र से उनका गला काट दिया।
हम्म।
तो जब भृगु आए और उन्होंने तब विष्णु को श्राप दिया कि जिस तरह आपने मुझे दुख दिया है, जिस तरह आप भगवान बनते हैं और हम और हम जो आम इंसान है हमें दुख भोगना पड़ता है, इसी तरह अब आपको भी दुख भोगना पड़ेगा।
हम्म।
तो आप अब हर युग में संसार में जन्म लेंगे इन अ मोर्टल फॉर्म, इंसानी या चाहे जो भी फॉर्म है जो जिंदा नहीं रहेगा ज्यादा, मोर्टल फॉर्म में जिंदा रहेगा और आप वो सारा इमोशन, हर दुख आप सहेंगे जो हम सहते हैं।
ओके।
तो वहां से अवतारों की बात शुरू हुई और क्योंकि एक श्राप से अवतार की बात शुरू हुई, श्राप के वजह से भी कल्याण हुआ संसार का। तो वो बहुत इंटरेस्टिंग रिलेशन।
हम्म।